Assalamu alaikum welcome back to my channel उमीद है आप सब खेर अच्छे होंगे तो आज मैं आप लोग के लाई हूँ क्रिस्पी फ्राइड विंक्स बहुत मज़ेदार कैसी स्टाइल है और बहुत ही टेस्टी और जूसी बहुत टेस्टी बनने वाले तो चलिए चलते हैं अपने वीडियो की दरफ तो क्रीम वाला अपने दूद लेना है मलाई वाला याने और अब हमेश में कुछ मसाले डालेंगे कुटा हुआ धनिया में एक चमच कुटा हुआ जीरा एक चमच लाल मिश पाउडर एक चमच नमक हस भी जरूरत में आदा चमच लिया है आप सब चीजे मसाले अपने टेस्ट का लिया है और एक चमच भरके मैं नहीं आ लिया है सोया सॉस और साथ इसमें में शामिल कर दूंगी एक अंड़ा और अब इन सब चीजों का मच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह दिखें अब हमने सचे मिक्स करके इस फ्रीड में रख देना है तकरीब आदे से एक घंटे के लिए मिरीनेशन के लिए तो यहां देखें आदा गंटा हो गया है मुझे अब हम इसकी कोटिंग का समान तयार करते हैं तो एक बॉल लेना है जिसमें हम डालेंगे एक कप भर के मैटा और साथ इसमें डालूंगी आदा से थोड़ा कम हमने कौन फ्लोर यहां लिया है और अब इसमें कुछ स्पाइस डालेंगे हम आदा चमच में ले रही हूं लाल मेश पाउडर और आदा से थोड़ा से कम नमक ले रहे हैं आपने टेस्ट के साब से ले सकते नमक ज्याद और कम भी कर सकते हैं और अब इन सब चीदों काम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह देखें कोटिंग भी हमारी रेडी है और विंक्स भी हमारी रेडी है इसे दुबारा से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक बाजू लेंगे जिसे हम अच्छे से मैदे में कोट करेंगे आपने बहुत अच्छे से से कोट करना है ठीक है तो देखें इस तरह अच्छे से दबा दबा के हम बाजू को अच्छे से कोट कर लेंगे और इसे निकाल के साइट पर रख देंगे इसी तरह से हम सारे तयार कर लेंगे अब त्यारे अब हम क्या करेंगे एक और बाजु लेके अब हमने जो मेरीनिशन का समान था है ना इसी में इसे डुबारा कोड़ करके फिर दुबारा मेardon में डालेंगे और इसी तरह हम सारे कोड कर लिए और अच्छे से अपने मे Sir कोड़ करने हैं में दूबारा अछ़गी जब इसे गरम होने देंगे और एक एक करके आप इसमें बाजू रखेंगे विंग्स और इसे अब हम मीडियू आँच पर इंच पर ही फ्राय करेंगे तकरिबान 2-3 मिनट तो आज आप देख सकते हैं कि मैंने किस तरह बिल्कुल हलकी आज पे इने फ्राय कर रहे हैं हम वीडियो मांच पर और जब दो मिनट हो जाएं तब इनका कलर चेंज हो रहे हैं तो अब हम इसकी साइड चेंज करेंगे इस तरह और दूसरे साइड से भी दो से तीन मिनट पकाएंगे तक्रिवन चार से पांच मिनट में अच्छे से फ्राय हो जाएंगे तो यह देखें पांच मिनट हो गए इस पांच से मिनट और यह अच्छे से फ्राय हो गए अब हम इने निकाल लेते हैं अब तो यह सा इस तरह हम बाकी भी फ्राय कर लेते हैं तो बाकी के भी डाल दी है और यह फ्राय करते हैं तो ये देखें मज़ेदार क्रिस्पी विंग्स तयार हैं अगर आप लोगों कमीद रेसी पेची लगी प्लीज वीडियो को लाइक किया करें चैनल को सब्सक्राइब किया करें पिर मिलेंगे नहीं वीडियो से अपनों बहुत सारा क्या रोखेगा लाफिस